नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल लेट्स लर्न zoology पे। यहाँ पे आपको b.sc zoology की क्लासेस लगातार मिलते रहेंगी।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने चैनल लेट्स लर्न zoology पे। जैसा कि आपको पता है, इस चैनल पे हम आपको b.sc zoology की क्लासेस लगातार प्रोवाइड करा रहे हैं। अभी तो फ़िलहाल हम आपको b.sc फर्स्ट ईयर की क्लासेस प्रोवाइड करा रहे हैं। इसी श्रृंखला को आगे हम बढ़ाते हुए b.sc फर्स्ट ईयर का टॉपिक लेकर आए हैं Starfish. इससे पहले हमने आपको दो लेक्चर में पढ़ाया है Phylum Echinodermata के जर्नल फीचर्स, और उस पिछले लेक्चर में हमने आपको बताया था कि जो है आने वाला जो लेक्चर होगा हमारा, उस लेक्चर में हम नया एनिमल स्टार्ट करेंगे। उसका क्या नाम होगा? Starfish. क्या नाम होगा उसका? Starfish. अगर Starfish की बात करें तो Starfish भी जो है आपका Phylum Echinodermata का मेंबर है। तो सबसे पहले किसी भी एनिमल के बारे में पढ़ने से पहले उसकी सिस्टमेटिक पोजीशन के बारे में हम पढ़ते हैं। तो यहाँ पे अगर सब देखिए, आपको आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, सबसे पहली हेडिंग जो आपकी है सिस्टमेटिक पोजीशन। सिस्टमेटिक पोजीशन में क्या होता है, किसी भी एनिमल का जो है क्लासिफिकेशन किया जाता है या फिर उसकी पोजीशन के बारे में बताया जाता है। यहाँ से भी आपको क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो आइए हम जानते हैं इसकी सिस्टमेटिक पोजीशन के बारे में। सिस्टमेटिक पोजीशन में आइए देखते हैं यहाँ पे क्या है। सबसे पहले अगर हम बात करें इसके फाइलम की, अगर हम फाइलम की बात करते हैं तो यहाँ पे फाइलम इसका क्या हो जाएगा? Echinodermata. क्या हो जाएगा इसका फाइलम? Phylum Echinodermata. ठीक है, अगर नेक्स्ट टॉप, नेक्स्ट पॉइंट जो है इसका देखते हैं, सब फाइलम क्या हो जाएगा। इसके सब फाइलम की अगर बात करें तो देखिए लिखा हुआ है आपका इलेथ्रोजोआ। क्या? इलेथ्रियोजोआ। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है क्या? इलेथ्रियोजोआ। ठीक है, इसका सब फाइलम क्या हो जाएगा? इलेथ्रियोजोआ हो जाएगा। और उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो यहाँ पे क्लास लिखी हुई है तीसरे नंबर पे, तो इसकी क्लास क्या हो जाएगी? स्टेरॉइडिया। इसकी क्लास क्या हो जाएगी? स्टेरॉइडिया। ठीक है, देखिए इसकी क्लास क्या हो जाएगी? स्टेरॉइडिया। नेक्स्ट पॉइंट बात करें यहाँ पे तो क्या है? आर्डर। आर्डर इसका क्या है? फोर्सीपुलेटा। इसका आर्डर क्या है भैया आपका? फोर्सीपुलेटा। फोर्सीपुलेटा को हम याद रखेंगे यहाँ पे। इसी के साथ में नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, आर्डर के बाद जीनस आता है। जीनस क्या है इसका? एस्टेरियाज। क्या जीनस है इसका? स्टेरियाज। तो अगर हम सिस्टमेटिक पोजीशन की बात करें यहाँ पे, तो सिस्टमेटिक पोजीशन में अगर होते तो बहुत सारे चीज़ें हैं इसमें, लेकिन जो मेन मेन है इनको हम आपको <clears throat> डिस्क्राइब कर रहे हैं। तो सबसे पहले इसका फाइलम याद कर लेंगे हम, फिर सब फाइलम याद कर लेंगे, फिर क्लास याद कर लेंगे, आर्डर याद कर लेंगे और जीनस याद कर लेंगे। इस तरह से इसको इतने सारे पॉइंट तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। इनमें से कहीं ना कहीं आपको आपके ऑब्जेक्टिव टाइप्स के जो क्वेश्चन आपके पेपर में आते हैं उसमें आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, आइए चलते हैं, आइए चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट पेज, नेक्स्ट पेज पे आ गए हम यहाँ पे। नेक्स्ट पेज पे आने के बाद यहाँ पे देखिए सबसे पहली हेडिंग क्या है, habit एंड हैबिटेट। सबसे पहली हेडिंग क्या है, देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रही होगी habit and habitat. Habit and habitat में हम क्या पढ़ते हैं, कोई भी एनिमल कहाँ पे रहता है, उसका वासस्थान क्या होता है और वासस्थान के साथ साथ में वहाँ पे वो किस टाइप की अपनी एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करता है, यानी कि वहाँ पे habit एंड हैबिटेट हो जाती है सबसे पहले हेडिंग जो हो जाती है सिस्टमेटिक पोजीशन के बाद में, यानी कि कोई भी एनिमल कहाँ पे पाया जाएगा उसके बारे में जानेंगे और पाए जाने के साथ साथ में वो किस टाइप की एक्टिविटीज़ शो करता है, habit उसकी क्या क्या है। ठीक है, हैबिटेट मतलब होता है वासस्थान जहाँ पे रहता है, habit मतलब उसकी होती हैं क्या आदतें। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट इसका क्या है यहाँ पे देखते हैं, habit एंड हैबिटेट। आइए देखते हैं यहाँ पे बात करें पहले पॉइंट की यहाँ पे, तो सबसे पहला पॉइंट इसका जो है लिखा हुआ है star fish is the most commonly known and the most widely distributed of the echinoderms. पहला पॉइंट लिखा हुआ है, आपको हमने पढ़ के सुनाया और आप भी देख रहे होंगे स्क्रीन पे। तो ये पहला पॉइंट आपको क्या बता रहा है, पहला पॉइंट ये बता रहा है कि star fish is commonly, sorry starfish is the most commonly known, यानी कि जो एनिमल है ये, ये ज़्यादातर किस नाम से जाना जाता है, Starfish के नाम से ही जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? क्योंकि इसका जो <coughs> बॉडी टेक्सचर है वो एक स्टार जैसा है, इसलिए इसको कॉमनली किस नाम से जानते हैं, Starfish के नाम से जानते हैं। ठीक है, आइए आगे देखिए लिखा हुआ है and the most widely distributed of the echinoderms. ठीक है, और इसका क्या मतलब हुआ, मोस्ट वाइडली, बहुत ज़्यादा, वाइडली मतलब most widely distributed of the echinoderm, ये मतलब वाइडली पूरे पूरे संसार में सब कहीं पाया जाने वाला एनिमल है। कौन? Starfish. ठीक है, इसलिए लिखा हुआ है the most widely distributed of the of the echinoderms. जो ये इकाइनोडर्म्स है, इकाइनोडर्म्स एक कॉमन वर्ड है, यूज किया गया है किसके लिए, Starfish के लिए। तो ये कहाँ पे पाया जाता है, पूरे संसार में। ये आपको सी शोर पे या फिर सी में, सी मीन समुद्र में आपको ये आपको देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, आइए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है इसका, it moves very slowly on the bottom of sea water with the help of tube feet. इसका क्या मतलब हुआ, it moves very slowly on the bottom of sea water with the help of tube feet. मतलब ये अगर हिंदी में हम आपको एक्सप्लेन करते हैं तो यहाँ पे बताया गया है इट मूव्स वेरी स्लोली, ये बहुत स्लोली मूवमेंट करता है। कहाँ पे? On the bottom of sea, यानी कि समुद्र के बॉटम में ये बहुत स्लोली मूवमेंट करता है। वाटर किसकी हेल्प से वो <clears throat> मूवमेंट करता है? Water with the help of, with the help of tube feet. क्या? With the help of tube feet. Tube feet क्या होता है? जो ट्यूब फीट इसकी बॉडी का पार्ट है जो कि हेल्प करता है किसमें? इसके मूवमेंट करने में, ठीक है। तो ये tube feet very very important है, ये आपको ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में देखने को मिलेगा पेपर में, ठीक है। तो आइए चलते हैं, हम आपको ले चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात करें, देखिए यहाँ पे अगला जो आपका ये नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट में एक मिनट, हाँ तो हम आ गए हैं यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट आपको क्या बता रहा है? They are found more abundantly on the hard rocky bottom where locomotion easier rather than on the soft sandy bottoms. ठीक है, क्या मतलब हुआ, आइए इसको हम एक्सप्लेन करते हैं आपके साथ में। यहाँ पे लिखो they are found more abundantly on the hard rocky bottom where locomotion easier rather than on the soft sandy bottom. मतलब ये, ये बता रहा है कि ये वहाँ पर ज़्यादा पाई जाती हैं, कहाँ पे? हार्ड रॉकी बॉटम, जहाँ पे हार्ड रॉकी वो चट्टानी, चट्टानी बॉटम हो गया, यानी फिर चट्टान का बना हुआ नीचे बॉट, या फिर नीचे कह सकते हैं नीचे चट्टान होंगी बॉटम में, वहाँ पे ये ज़्यादा पाई जाती हैं। किसकी तुलना में? Rather than on the soft, ठीक है, rather than on the soft sandy bottom. किसकी तुलना में? सैंडी बॉटम की तुलना में ये कहाँ पे ज़्यादा पाई जाती हैं? हार्ड रॉकी बॉटम में ज़्यादा पाई जाती हैं। कौन ज़्यादा पाया जाता है? Starfish. ठीक है, तो ये पॉइंट हमें लगता है आपको एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पे, तो नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट पॉइंट में आपको, नेक्स्ट पॉइंट में आपको जो है यहाँ पे दिखाई दे रहा है, they are commonly seen in exposed at low water. कहने का मतलब ये हुआ they are commonly seen in expose at low water. ये आपको जहाँ पे कम पानी होगा, समुद्र के किनारे पे कह सकते हैं, वहाँ भी एकदम आसानी से आपको देखने को मिल जाती हैं। कौन? Starfish. ठीक है, तो ये जो है आपको ये इतने सारे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। ठीक है, आइए यहाँ पे देखिए आपकी नेक्स्ट हेडिंग कौन सी है, shape and size. Shape and size से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पे इससे पहले जो हेडिंग होती है क्या, मार्फोलॉजी। क्या होती है यहाँ पे, मार्फोलॉजी होती है, ठीक है, मार्फोलॉजी, यहाँ पे मार्फोलॉजी हेडिंग होती है। उसके बाद में हम पढ़ते हैं क्या, शेप एंड साइज, ठीक है। शेप एंड साइज में हम पढ़ेंगे। यहाँ पे पहला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, पहला पॉइंट आपको दिखाते हैं हम, यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। देखिए पहला पॉइंट जो आपका है, पहला पॉइंट जो आपका है देखिए यहाँ पे shape of the fish as star like, ठीक है। तो शेप यानी कि इसकी शेप, जो बॉडी का शेप होता है किसके जैसा दिखता है, एज अ स्टार लाइक, मतलब स्टार तो आप लोग जानते ही होंगे, स्टार नुमा इसका दिखता है, इसलिए इसका नाम क्या रखा गया है, स्टार फिश। ये यहाँ पे इस जो है ये गलत हो गया है, यहाँ पे होना चाहिए सो, आगे लिखा हुआ है so it is called sea star, इसलिए इसे किस नाम से जाना जाता है, सी स्टार के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये पहला पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा इसका। आइए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है the body is flattened in the oral and aboral axis and is generally pentamerous in arrangement. क्या मतलब हुआ, एक बार फिर से हम आपको पढ़ के सुनाते हैं। देखिए the body is flattened, flattened in the oral and aboral axis and is pentamerous in arrangement. मतलब ये हुआ इसकी बॉडी कैसी होती है, फ्लैटेंड होती है यानी कि चिपकी हुई होती है, एंड वहाँ पे क्या होता है, ओरल एंड एबोरल एक्सिस भी होती हैं, ठीक है। ओरल एंड एबोरल एक्सिस कह सकते हो, ये पूरी दो जो एक्सिस होती हैं ओरल एंड एबोरल, वहाँ पे क्या होता है, चिपका हुआ होता है, और वहीं पे एक होती है सेंट्रल डिस्क, ठीक है, जो कि आगे अभी हम पढ़ेंगे आने वाले पॉइंट में। और वहाँ पे लिखा, आगे देखिए लिखा हुआ है and is generally pentamerous in arrangement. Pentamerous का क्या मतलब हुआ, देखिए आपको फिगर पे देखिए पेंटामेरस क्या होता है। अगर हम कहें ये आपकी स्टारफिश है, यहाँ से एक आर्म निकल रही है, दूसरी आर्म यहाँ से निकल रही है, ठीक है, और तीसरी आर्म यहाँ से निकल रही है, चौथी आर्म यहाँ से निकल रही है और पांचवी आर्म यहाँ से निकल रही है। तो जो ये स्ट्रक्चर आपका बन रहा है, तो यहाँ पे कितनी आर्म्स हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक। तो यहाँ टोटल कितनी आर्म्स हो गई, फाइव। इसलिए इसको क्या कहते हैं, पेंटामेरस अरेंजमेंट। क्या कहते हैं इस कंडीशन को, हम क्या कहते हैं, पेंटामेरस अरेंजमेंट, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट पे हम आ चुके हैं। यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट जो आपका है लिखा हुआ है, it consist of central area which is called central disc. यहाँ पे सेंट्रल नहीं लिखा हुआ है, which is called central disc, ठीक है। यहाँ पे क्या है, it consist of central area. यहाँ पे इसके जो सेंटर में एक एरिया होता है उसे हम सेंट्रल एरिया के नाम से भी जानते हैं, और फाइनली उसे किस नाम से जाना जाता है, डिस्क के नाम से। कौन सी डिस्क? Central disc. कौन सी डिस्क भैया? सेंट्रल डिस्क, ठीक है। ये पॉइंट हमें लगता है आप लोगों को सभी को समझ में आ गया होगा, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है from the disc five symmetrical projections arises which are called arms of the starfish. क्या मतलब हुआ? From the disc, from the disc five symmetrical projections arises which are called arms of the starfish. मतलब ये कि जो ये सेंट्रल डिस्क है, यहाँ पे देखिए ये सेंट्रल डिस्क है, यहाँ से अभी हमने आपको बताया था आर्म्स निकलती हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये आर्म्स निकली हुई है सेंटर, ये क्या है, ये सेंट्रल डिस्क है, ठीक है। ये सेंट्रल डिस्क से आर्म निकल रही है, कितनी, फाइव आर्म्स निकल रही हैं। तो वही बताया गया है from the disc five symmetrical projections, इन्हीं को हम क्या कहते हैं, जो आर्म्स निकलते हैं इनको हम कहते हैं प्रोजेक्शन, यानी कि बाहर की ओर निकली हुई कोई आकृति, उसके लिए एक वर्ड यूज किया जाता है क्या, प्रोजेक्शंस, ठीक। एराइजेज मीन्स होता है निकलना, एराइजेज विच आर कॉल्ड, जो प्रोजेक्शन बाहर की तरफ निकलते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, आर्म्स के नाम से जानते हैं। आर्म, आर्म्स ऑफ स्टारफिश, किसका आर्म्स, स्टारफिश की आर्म मीन्स भुजाएं, ठीक है। स्टारफिश की जो है ये क्या कहलाएंगी, भुजाएंगी। और जो भुजाएं कहाँ से निकलती हैं भैया, आपके सेंट्रल डिस्क से, ठीक है। तो हमें लगता है कि ये पॉइंट आपको एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा। आइए चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पे। तो आ गए हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो लिखा हुआ है the length of arms three time larger as comparison to central disc. क्या मतलब हुआ भैया इसका? मतलब ये हुआ, ये सेंट्रल डिस्क है, ये आर्म्स निकली हुई हैं, तो इसकी तुलना में, किसकी तुलना में, सेंट्रल डिस्क की तुलना में जो इसकी आर्म होती हैं कितनी टाइम, थ्री टाइम बड़ी होती हैं, ठीक है, कितने टाइम, थ्री टाइम बड़ी होती हैं। तो वही ये पॉइंट बता रहा है, क्या बता रहा है, the length of arms three times larger as comparison to central disc. मतलब ये सेंट्रल डिस्क की तुलना में इसकी आर्म्स क्या होती हैं, तीन गुना बड़ी होती हैं। तो ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा।
ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट पॉइंट आपका है ये। नेक्स्ट पॉइंट में देखते हैं the smallest starfish is about 1 centimetre in diameter and the largest starfish 2 centimetre. मतलब ये जो सबसे छोटी Starfish है उसका <coughs> मेज़रमेंट किया गया, अगर शुरुआत में किया गया होगा तो देखा गया कि वो सबसे छोटी अभी तक की जो Starfish मिली है 1 सेंटीमीटर की है। ठीक है, और जो सबसे लार्जेस्ट Starfish अभी तक की मिली है वो कितनी, 200 सेंटीमीटर की मिली हुई है। ठीक है, तो हमें लगता है कि ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा एकदम अच्छे से। आइए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। ये पॉइंट आपको समझ में आ गया, ये भी आ गया होगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें यहाँ पे तो देखिए क्या हुआ है। इससे पहले सारे पॉइंट आपको समझ में आ गए होंगे। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे आपको एक इमेज दिखाई दे रही होगी। ये इमेज जो है आपकी किस चीज़ की है, Starfish की है। तो यहाँ पे हम थोड़ा आपको समझाने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, <clears throat> सबसे पहले देखेंगे लिखा हुआ है, हो सकता है आपको ना दिखे लेकिन हम थोड़ा मेन बता देते हैं आपको। ये जो सेंट्रल एरिया है यहाँ का, देखिए ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ये, ये क्या है, यही आपका क्या है, सेंट्रल डिस्क है। सेंट्रल डिस्क से एक आर्म ये निकल रही है यहाँ पे, ठीक है, दूसरी आर्म ये निकल रही है, तीसरी आर्म ये निकल रही है, चौथी आर्म ये निकल रही है, पांचवी आर्म ये निकल रही है। ठीक है, तो सेंट्रल डिस्क की तुलना में इनकी जो size है किसका, आर्म का कितना टाइम है भैया, 3 टाइम ज़्यादा है। तो कह सकते हैं सेंट्रल डिस्क की तुलना में इसकी आर्म कितनी ज़्यादा बड़ी होंगी भैया, तो आप लोगों को पता हो गया है कितना टाइम, 3 टाइम। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट आपको एकदम अच्छे से याद करने हैं। इसके बाद हम लगातार इसके आगे के जितने भी हेडिंग्स बची हुई हैं या जितना भी इसका पार्ट बचा हुआ है उसको हम नेक्स्ट लेक्चर में लेकर आएंगे। इसी के साथ में हम आप लोगों को ये भी इंफॉर्मेशन देना चाहते हैं कि <clears throat> शासन की तरफ से नोटिस आ गई है कि आपके पेपर जो हैं, बचे हुए जो पेपर आप लोगों के हैं वो 30 जुलाई के बाद, सॉरी 30 जून के बाद जुलाई में कभी भी हो सकते हैं। तो ये जितनी भी नेक्स्ट न्यू इंफॉर्मेशन होगी वो तो आप लोगों को पता ही चल जाएगी। और अपने इस ग्रुप में भी जुड़े रहिए एकदम अच्छे से। कौन सा ग्रुप, अपने कॉलेज का ग्रुप है। और यहाँ पे अपने चैनल पे भी बने रहिए let's learn zoology में। और यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को सब्सक्राइब भी की, <clears throat> अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करिए और इस पे वॉच करिए। बहुत जल्द ही हम आपको इस चैनल पे ऑब्जेक्टिव टाइप की सीरीज़ लेकर आएंगे जो कि आपके <clears throat> आने वाले टाइम पीरियड में जो पेपर हैं उसमें बहुत हेल्पफुल होगी। Thank you.